नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका देजलेबी में दोस्तों आज के इस महत्पूर्ण वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि पके कटाहल के क्या फायदे होते हैं जी हाँ कच्चे कटाहल को तो बहुत सारे लोग सबजी के रूप में प्रियोग करते हैं लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जो पके कटाहल को खाना पसंद करते हैं जी हाँ दोस्तों, पके कटेल को यदि आप खाओगे तो इससे आपके पेट संबंदी कई सारी बीमारियां अपने आप ही समाप्त हो जाएंगी और आपके सरीर में गजब की उर्जा प्राप्त होगी तो इसलिए पेट की बीमारी अगर समापिकननी है, साथ इसाथ सरीर को बलवान, मजबूत और शक्त से संपन्न बनाना है, तो पके कटहल का सेवन जरूर करिए. दूसरा फायदा दोस्तों ये है कि पके कटहल में रेशे अच्छी मात्रम में पाए जाते हैं, तो बजन गटाने में भी ये बहुत ही कारगर साबित होता है, यानि कि अगर आपको वेट लॉस करना है, साथ इसाथ अपने सरीर में उरजा के स्तर को बनाए रखना है, तो जिम की भेंकर बीमारी से ग्रस्त हैं, ऐसे बेक्ट भी यदि पके कटहल का सेवन करते हैं, तो उनको बहुत जल्दी फायदा होता है, दो से तीन महीने में अस्तमा पेशन्ट को पके कटहल से काफी अच्छा फायदा देखने को मिलता है, दोस्तों चौथा फायदा होता है पके मैसुस होने लगती है एसे लोगों को किसी भी काम में मन नहीं लगता हर काम बोजिल लगने लगता है तो ऐसे में पके कटहल का सेवन यदी वो करते हैं तो उन्हें कम समय में उनके अंदर की स्फूर्ति उनके अंदर की ताकत दोबारा से लौट आती है तो आयरन से भरपूर होता है यह दोस्तो इसको खाने वाला वेक्त कभी भी एनिमिक नहीं हो सकता यानि की एनिमिया की प्राब्लम उसको नहीं हो सकती इसके अलावा दोस्तो जो पांचमा फायदा होता है वो आपके हरदे के के लिए होता है हाट संबंदी किसी बीमारी से आप गरस्त है तो ऐसे में आपको पके कटहल जरूर खाना चाहिए इसमें पुटेशियम के अच्छी मात्रा पाई जाती है आपके हार्ट को स्वस्त रखता है बढ़ियां रखता है तो ध्यान दोस्तों कच्छे कटहल के साथ साथ पके कटहल का भी अपना फायदा होता है इसको खाना बिल्कुल भी मत भूलिए जरूर पर्चेस करिए कभी भी मार्केट में मिले ग्रामीड छेत्रों से आप इसे मंगवा कर खा सकते हैं आज के लिए बस इतना ही दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए ताकि अनलोग भी स्मेहते पूर्ण जानकारी से अउगत हो सकें धन्यवाद